हेलो मेरे प्यारे भाई लोगों, कैसे हो आप सब लोग। उम्मीद करता हूँ सभी भाई लोग बढ़िया होंगे। और एक बार फिर से welcome back to study R Krishna blog में आप सभी लोगों का तहे दिल से welcome है, ठीक है। और माफ़ी चाहूँगा दोस्त, थोड़ा पंखे की हवा आ रही होगी, ठीक है, थोड़ा आवाज़ में थोड़ा दिक्कत हो रही होगी, ठीक है, क्योंकि पंखा चल रहा है, ठीक है। और बाकी एसी अपने बजट में नहीं है दोस्त, ठीक है, तो एसी हम मंगा नहीं सकते, तो थोड़ा आपको सहन करना पड़ेगा, ठीक है। मैं तो सहन कर रहा हूँ गर्मी को <laughs> ठीक है। तो आज की वीडियो किसके ऊपर होने वाले है तो उसके ऊपर बात कर लेते हैं। सबसे पहले मेरे उत्तराखंड के जितने भी भाई लोग टेंथ ट्वेल्थ में सभी तो सभी को कॉन्ग्रेचुलेशन, क्योंकि आपका रिजल्ट आ चुका है, है ना। और जो पास आउट हो चुके तो आपको ढेर सारी बधाइयाँ, ठीक है। और जो फेल हो चुका है तो उनको मैं यही कहूँगा दोस्त, ठीक है, कि ज़्यादा सैड होने की ज़रूरत नहीं है, ज़्यादा टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। हाँ, होता है थोड़ा बहुत दुख होगा कि यार हमारे फ्रेंड लोग थे जो हमसे आगे निकल गए एक साल बाद, ठीक है। और बाकी मैं आपको बता देता हूँ, देखो टेंथ जो होता है ना दोस्त, ये हमारी लाइफ की एक पहली सीढ़ी है जहाँ हमें बताया जाता है कि हमारी लाइफ में ऐसी सिचुएशनें आएंगी जहाँ हम कभी पास होंगे तो कभी फेल होंगे, कभी गिरेंगे तो कभी उठेंगे। ये पहली सीढ़ी होती है जब हमें बताया जाता है कि हमारी लाइफ में ऐसी सिचुएशन है अब आगे आने वाली है। और समझिए ये तो अभी पहली सीढ़ी है, इसके बाद तो अभी बहुत सारी सीढ़ियाँ हैं दोस्त, पूरी लाइफ में सीढ़ियाँ ही सीढ़ियाँ हैं जहाँ आपको ऐसे मोमेंट देखने को मिलेंगे आप कि कहीं आप पास होंगे कभी फेल होंगे, ठीक है। तो ये तो अभी पहला स्टेप था यार, ठीक है।
ये बड़ी अच्छी बात कही आप।
अगर यहीं पे आप हार मान जाओगे तो कैसे चलेगा यार, हार नहीं माननी, ठीक है। अगर फेल हुए तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं, अच्छे से तैयारी करो, अगले साल आप पास आउट हो जाओगे, ठीक है। तो तैयारी करो बस। कुछ हमारे ऐसे भाई लोग होंगे जिनके कम नंबर आ रहे होंगे और उस साइड में बैठे होंगे, अरे यार मेरी तो सिक्सटी परसेंट आई है बस, भाई मेरी तो चालीस परसेंट आई है बस, वो रोए ही जा रहा भाई। अबे सबसे पहली बात तो ये भाई, तो पास हो गया वही सबसे बड़ी बात है दोस्त, सबसे बड़ी खुशी है पास होना। क्यों है तो अभी बता दूंगा तेरे को, ठीक है। चल तेरे को नब्बे परसेंट दिया, क्या कर लेगा तू? तेरे को नब्बे परसेंट दिया, क्या कर लेगा, क्या कर लेगा? चल क्या मिलने वाला है तेरे को, तू मेरे को ये बात बता दे कि तेरे को नब्बे परसेंट दिया, तू क्या कर लेगा। तो हमारे गुरुजी भी हमें ऐसे बोलते थे, ठीक है, जिनके कम नंबर आए तो ज़्यादा दुखी होने की ज़रूरत नहीं है दोस्त, और जिनके ज़्यादा नंबर आए तो ज़्यादा ओवर स्मार्ट मत समझने लग जाना खुद को कि हमारे तो नब्बे परसेंट अस्सी परसेंट है ना, सब हेकड़ी बाहर निकल जाती है ट्वेल्थ के बाद, ठीक है।
क्या बात है सर, क्या बात है सर, क्या बात, ये बात है।
और मैं ये ऐसा क्यों कह रहा हूँ, आप टेंथ में हो नब्बे परसेंट हो या तेरे तैंतीस परसेंट हो दोस्त, बैठना तुमने इलेवेंथ में है। तैंतीस परसेंट वाला भाई भी हमारा इलेवेंथ में जाएगा, नब्बे परसेंट वाला भाई भी हमारा इलेवेंथ में जाएगा। पढ़ाई स्टार्ट होगी जीरो से। ये तो है नहीं कि जिसकी नब्बे परसेंट थी कि भाई उसे सीधा ट्वेल्थ में भेज दो, उसे इलेवेंथ में पढ़ाने की ज़रूरत नहीं, उसे ट्वेल्थ में भेज दो, है ना। दोनों को बैठाएंगे एक ही क्लास में।
जाओगे इलेवेंथ में, ठीक है, चाहे तैंतीस परसेंट है आपकी, चाहे नब्बे परसेंट है, दोनों बैठेंगे इलेवेंथ में, समझना दोस्त इस चीज़ को। और एक और चीज़ मैं आप लोगों को बता देता हूँ, ठीक है, कि ट्वेल्थ की बात आपको कोई नहीं पूछेगा कि आपकी कितनी परसेंटेज थी, नब्बे परसेंट थी या तैंतीस परसेंट थी या चालीस परसेंट थी, कोई नहीं। आप कोई भी एग्ज़ाम आएगा ना गवर्नमेंट, तैंतीस परसेंट वाला भी भरेगा, नब्बे परसेंट वाला भी भरेगा, अलग से पढ़ाई होगी, फिर से जीरो से पढ़ाई होगी। यानी कि जब हर बार जीरो से पढ़ाई होनी है तो तुम सैड क्यों हो कि हमारे कम नंबर आ गए। असली लड़ाई तो दोस्त तब होगी जब आप किसी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम के लिए उतरोगे और मेरिट में आने के लिए आपको पढ़ना होगा। असली लड़ाई तब लड़ी जाएगी। यहाँ पर तो सिर्फ पास और फेल का होता है कि हाँ फिक्स है कि तैंतीस परसेंट लाना है, आप पास हो गए। लेकिन जिस कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम के लिए आप उतरोगे ना दोस्त, वहाँ पास और फेल का नहीं होता। वहाँ होता है कि आप कितना ज़्यादा से ज़्यादा स्कोर कर सकते हो, और तब भी अगर मेरिट उतनी नहीं गई तो आप उतनी ही बार फेल होते रहोगे, उतनी ही बार। ठीक है दोस्तों, फिर इस वीडियो को यहीं पे ख़त्म कर देते हैं। और जाते जाते सभी को एक बार फिर से कॉन्ग्रेचुलेशन जो पास आउट हो चुकी, जो फेल हुए तो ज़्यादा टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं दोस्त, ठीक है। लाइफ में लगा रहता है, कोई नहीं, एक साल पीछे हुए हो, ठीक है, आपकी पूरी लाइफ तो पीछे नहीं हो गई, ठीक है। देखो ज़िंदगी में कोई भी अनसक्सेस नहीं होता है, मैं आपको सच में बता देता हूँ। चाहे कोई ड्राइवर हो, ऑटो वाला हो, किसी का अगर एक ठेली भी खोल रखा हो या कुछ भी काम कोई कर रहा है ना, वो अनसक्सेसफुल नहीं है। वो लाइफ में असफल कोई नहीं है दोस्त, ठीक है। इस समझ इस बात को समझ लेना आप, ठीक है। बाकी जो पहली बारी वीडियोस को देख रहे हैं, अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो दोस्त प्लीज़ लाइक कर देना, और अगर आप नए हो चैनल पे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है, और अपने भाई को।